हेलो फ्रेंड्स, आज हम पुरानी सलवार से प्लाजो बनाएँगे फुल घेर वाला और आपको पहन के भी दिखाएँगे कि पहनने में ये कैसा लगता है। ये प्लाजो बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है। अगर आपके पास भी पुरानी सलवार है तो आप इस तरह से प्लाजो बनाइए, बहुत ही अच्छे से बनेगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मेरे पास एक पुरानी सलवार है, ये मेरी कॉटन की सलवार है। सबसे पहले हम इसकी मोहरी जो है पहुंचा वो हम काट के सलवार से अलग कर लेंगे। हमें इस मोहरी की कोई भी नीड नहीं है इस प्लाजो में। अब हम इस सलवार की जो बेल्ट है इसको इसकी सिलाई निकाल कर अलग कर लेंगे बेल्ट को। पहले इसमें जो ओवरलॉक की है उसके टंके निकालेंगे और बेल्ट को अलग कर लेंगे। और इस तरह से हम जो ये प्लेट्स डाले हुए हैं ये भी एक एक प्लेट करके इस तरह से एक प्लेट निकलेगा तो आसानी से सारे प्लेट्स इसके खुल जाएंगे। तो बस ये ध्यान रखना है कि हमारी सलवार का कपड़ा फटे ना। इस तरह से आप इसके प्लेट्स निकालते जाइए। ये देखिए यहाँ पे मैंने सारी सलवार के प्लेट्स निकाल लिए हैं और ये सलवार हमारी इस तरह से आ गई है। और ये देखिए ये इसकी बेल्ट भी मैंने अलग कर ली है। अब हमें क्या करना है, हमें पूरी सलवार को प्रेस कर लेना है ताकि अच्छे से हम इसकी कटिंग कर सकें। यहाँ पे मैंने सलवार को प्रेस कर लिया है अच्छे से। यहाँ पर हमारे प्लेट्स थे और ये हमारी बेल्ट है। ये देखिए अच्छे से हमारी सलवार में पता चल रहा है कि इस तरफ हमारी प्लेट्स थी, यहाँ पर मोहरी थी हमारी सलवार की,
उस तरफ हमारी प्लेट्स थे। अब हम बेल्ट को इस तरफ रखेंगे। यहाँ पर हमारी पहुँचे थे, मोहरी थी, इस तरफ हमने आसन का निशान लगाना है। ये देखिए बेल्ट को हम ये डबल फोल्ड है और ये फोर फोल्ड करके हम जहाँ पर पहुँचे थे वहाँ पर रखेंगे।
यहाँ पर जितनी हमारी बेल्ट है उतना कपड़ा उसके बराबर करके हमने कपड़ा काटना है। ये देखिए ये मैंने बिल्कुल बराबर कर लिया है इसके, और यहाँ से हम ये कपड़ा कट कर देंगे बाद में। पहले हम जो पुराना प्लाजो है उसका मेज़रमेंट लेंगे नीचे से। जिस प्लाजो के नाप का आपने प्लाजो ये बनाना है वो प्लाजो आप इस तरह से इसके ऊपर रख लीजिए। इस तरह से इस प्लाजो को सेट करके रख लीजिए अच्छे से। इस तरह से हमने इस प्लाजो को इसके ऊपर सेट कर लिया है। ये देखिए आप इसका घेर कितना भी ज़्यादा बड़ा और कम कर सकते हो। अगर आपने कम करना है तो यहाँ से, और अपने अपने ज़्यादा घेर करना है तो यहाँ से इस तरफ को कटिंग कीजिए। और अब हम बिल्कुल इसी शेप में इसे कट कर लेंगे। अब ये देखिए बिल्कुल इसी शेप में हमने ऊपर से आसन की भी कटिंग कर ली और नीचे से भी इसको इस तरह से कट कर लिया है। अब हम इस प्लाजो को साइड पे रख देंगे।
अब यहाँ पर इस कपड़े को बेल्ट के बराबर करते हुए ऊपर जो कपड़ा एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर देंगे, ताकि जब हम बेल्ट इसके साथ जोड़ेंगे तो ये बिल्कुल बराबर हो। इस तरह से हमने कपड़ा कट कर दिया और ये देखिए ये बिल्कुल हमारी बराबर आ गई है। ये देखिए इस तरह से हमारी सलवार के जो पीस अलग-अलग हो गए हैं, दो पीस तीन पीस हो गए हैं, एक बेल्ट का और दो जो हैं ये नीचे वाले पीस। ये हमारी बेल्ट है। अब जहाँ पर जितना भी थोड़ा सा कपड़ा जुड़ा हुआ है आसन का, उसे भी हम काट के अलग कर लेंगे। नीचे से तो हमने कटिंग कर ली थी। ये देखिए इस तरह से दोनों तरफ से हम इसे कट कर लेंगे। अब हम इन दोनों पीसेस को उल्टी साइड कर लेंगे, इस तरह से उल्टा कर लेंगे। अब यहाँ पे हम पहले आसन की सिलाई लगाएंगे। यहाँ तक हमने आसन कट किया था, इस तरह से इसको जोड़ेंगे ऊपर वाले पीस को इस तरह से, और फिर जो नीचे वाला पीस है उसको इस तरह से दोनों आसन को हम जोड़ लगा लेंगे सबसे पहले, बाद में इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने आसन पे जोड़ लगा लिया है दोनों आसन पे। यहाँ पर ये बेल्ट के बिल्कुल बराबर आ गया है हमारा प्लाजो। अब हम जहाँ सेंटर से लेके बेल्ट का सेंटर भी इस तरह से ही लेंगे। बेल्ट को भी हम रॉन्ग साइड कर लेंगे, उल्टी साइड, और इस तरह से राउंड में हम बेल्ट को इसके साथ जोड़ देंगे। यहाँ पर हमने इस तरह से बेल्ट को प्लाजो के साथ जोड़ लिया है, अटैच कर लिया है। अब हम इसमें इलास्टिक डालेंगे। इलास्टिक हमें इस तरह से रखनी होती है कि जितना भी हमारा हिप साइज़ है, जैसे यहाँ पर मेरा हिप साइज़ थर्टी एट है तो यहाँ पे मैंने आठ इंच इसमें कम कर लिया है। आप सात या आठ इंच अपनी हिप साइज़ से कम कर सकते हो, तो आपकी जो इलास्टिक है वो बिल्कुल परफेक्ट आएगी।
तो यहाँ पर हमने ऊपर से पहले रेडी करके रखा था, बेल्ट में पहले से ही रेडी था, तो इस तरह से हम इसके बीच में ये इलास्टिक डाल लेंगे, बाद में जोड़ लगाएंगे। अगर आपका नेफा पहले नहीं बनाया हुआ है तो आप यहाँ पे पहले इलास्टिक पे जोड़ लगाइए और बाद में ये सिलाई लगाएं। ये देखिए यहाँ पर हमने इलास्टिक डाल ली है और अब हम इलास्टिक पे जोड़ लगा लेंगे। जोड़ यहाँ पे मैंने लगा लिया है। इस तरह से इसको अंदर डाल देंगे और दो तीन बार इस तरह से इलास्टिक को खींचेंगे ताकि जो चुन्नट है हमारी बिल्कुल बराबर आ जाए। इस तरह से दो तीन बार खींचने से ये बिल्कुल बराबर आ जाते हैं। अब हमने खींचते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये सिलाई आप बड़े बखे से लगाइए। बस इलास्टिक लगाते वक्त आप ये ध्यान रखें कि इलास्टिक में कोई भी चुनट नहीं होना चाहिए। जब हम इलास्टिक के ऊपर सिलाई लगाएं, दोनों तरफ से खींचते हुए हम इस तरह से सिलाई लगाएंगे।
ਵੱਜਦੀ ਸੀ ਹੈਂ ਕਿੱਥੇ ਵੱਜਦੀ?
यहाँ पर हमने इलास्टिक पे सिलाई लगा ली है और ऊपर से हमारा जो प्लाजो है बिल्कुल रेडी हो गया है। ये देखिए यहाँ पे ऊपर से हमारा प्लाजो बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम नीचे से इसको रेडी करेंगे। ये देखिए अब हम फिटिंग की सिलाई यहाँ से यहाँ तक लगाएंगे। बाद में हम जो ये घेरा है वो भी फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। इस दोनों पीसेस पे जो है सिलाई लगा लेंगे, दोनों मोहरी पे प्लाजो की और यहाँ पे भी। और हमने फिटिंग की सिलाई भी लगा ली है और नीचे से भी इसे फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे सीधा करेंगे। ये देखिए इसे सीधा करके मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर हमारा प्लाजो बन के रेडी हो गया है। अब हम इसको पहन के दिखाते हैं। ये देखिए ये पहनने में भी बहुत कंफर्टेबल है। इस तरह से आप पुरानी सलवार से आसानी से प्लाजो बना सकती हो। कहीं पे भी कोई भी खिंचाव इसमें नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को इस तरह की और वीडियो देखने के लिए। तो चलिए जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.